Bigg Boss OTT 3 के लाइव फीड में हमें देखने के लिए मिला। यहाँ पर नेजी, सना सुल्तान और मुनीषा साथ में बैठकर बातचीत कर रहे होते हैं, जहाँ पर मुनीषा अरमान की कई सारी बातों को पॉइंट आउट करती हुई नजर आती है। मुनीषा ने यहाँ पर बताया कि अरमान जानबूझकर लगातार उन्हें दो दिन से पोक कर रहे हैं और उसके बाद वो आकर उन्हें सॉरी कह देते हैं। पर मुनीषा यहाँ पर एक टास्क के बारे में भी डिस्कशन करती हुई नजर आई, जहाँ पर बिग बॉस ने सभी घर वालों को अपने कुछ ऐसी कहानियां सुनाने को बोली थी जो बहुत ही ज्यादा दर्दनाक उनके साथ चीजें हुई हो। ऐसे इंसिडेंट्स के बारे में घर वाले बातचीत करते हुए नजर आए थे। जब मुनीषा अपनी बात रख रही थी तभी बजर बज जाता है, जिसकी वजह से वो अपनी पूरी स्टोरी नहीं सुना पाती है। मुनीषा ने बताया कि मैंने सभी घर वालों से कहा था कि मैं अपनी स्टोरी कभी बाद में सुनाऊंगी, जिस पर अरमान ने आकर कहा कि लोगों को आपकी स्टोरी पसंद नहीं आई होगी, आपकी स्टोरी में मजा नहीं आया, इसीलिए तो यहाँ पर बजर बज गया था। मुनीषा बोलती हुई नजर आई कि ये वही बात हो गई कि पहले आप थप्पड़ मारो और बाद में आप सॉरी कहो। मुनीषा आगे ये भी बताती हुई नजर आई कि मुनीषा ने क्या ड्यूटीज ली है, इस बात से भी अरमान को प्रॉब्लम है और वो उनकी ड्यूटीज पर लगातार सवाल उठाते हुए नजर आए हैं। मुनीषा ने कहा कि उनकी अपब्रिंगिंग ऐसी है कि उन्होंने अपने घर में कोई भी काम नहीं किया, इसके बावजूद भी वो अपने कंफर्ट लेवल के बाहर आकर यहाँ पर काम कर रही हैं। बल मुनीषा ने कहा कि अरमान ने उनसे ये भी सवाल किया कि उन्होंने बाथरूम धोने की ड्यूटी क्यों नहीं ली थी। मुनीषा ने बताया कि वो ये सारी चीजें नहीं करती और वो उनके कंफर्ट में नहीं है, इसलिए उन्होंने ये करने से मना किया, जिस पर अरमान कह रहे थे कि कोई यहाँ पर अछूत नहीं है। इस तरीके की काफी सारी बातें अरमान ने कही हैं। वेल यहाँ पर अरमान को लेकर सना सुल्तान भी बातचीत करती हुई नजर आई और कह रही होती है कि अरमान का प्लान यहाँ पर था कि पेटेड वाले टास्क के दौरान उन्होंने जानबूझकर अपनी दोनों वाइफ यानी कि पायल और कृतिका को इसलिए कम पॉइंट्स दिए थे ताकि खाना बनाने की ड्यूटीज जो है वो कोई और ले और पूरा घर यहाँ पर पायल और कृतिका पर डिपेंड और अरमान ये चाहते थे। लेकिन विशाल ने भी अपने टाइम पर अच्छा खाना बनाया और नेजी ने भी अपने टर्न पर अच्छा खाना बनाया और अरमान का जो प्लान था घर वालों को अपने ऊपर डिपेंडेंट कराने का वो फेल हो गया, जिसकी वजह से ही वो इस तरीके की हरकत कर रहे हैं। मैंने यहाँ पर मनीषा कहती हुई नजर आई कि कोई कितना भी हमारा बड़ा दुश्मन हो, हमें एटलीस्ट खाना तो उसे अच्छे तरीके से खिलाना चाहिए और यह हमारा राइट है कि हम किसे वोट दें और उसके बारे में रीजंस दे। भला आपका सना सुल्तान और मुनीषा की अरमान मलिक के लिए गई इन बातों पर क्या कुछ है कहना, हमें कमेंट्स में जरूर बताएं। ऐसे ही अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।